नमस्कार, Pradesh Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं इलमान खान। लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन की नजर विधानसभा चुनाव पर है। यही वजह है कि एक के बाद एक कई बैठकों के बाद इंडिया गठबंधन ने आखिरकार मध्य प्रदेश में अपनी पहली संयुक्त सार्वजनिक रैली आयोजित करने का फैसला किया है। अट्ठाईस दलों वाला विपक्षी गठबंधन इंडिया अक्टूबर के पहले हफ्ते में मध्य प्रदेश के भोपाल में समर्थन जुटाएगा। यानी साफ है कि विपक्षी गठबंधन की निगाहें लोकसभा चुनाव से पहले राज्य में होने वाले विधानसभा चुनाव पर भी हैं। मध्य प्रदेश में इसी साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं, जहां कांग्रेस और बीजेपी में ही सीधा मुकाबला माना जा रहा है। बताया गया है कि गठबंधन साझा तौर पर देश के अलग अलग हिस्सों में रैलियां करेगा, जिसका आगाज भोपाल में अक्टूबर से किया जाएगा। बताया जा रहा है कि इसमें बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार को लेकर बीजेपी सरकार को घेरा जाएगा। इंडिया गठबंधन की समन्वय समिति की पहली बैठक दिल्ली में एन सी पी प्रमुख शरद पवार के बंगले पर हुई, जिसमें बारह दलों ने भाग लिया। इस मीटिंग में एन सी पी से शरद पवार, कांग्रेस से के सी वेणुगोपाल, डी एम के से टी आर बालू, आर जे डी से तेजस्वी यादव, शिवसेना के उद्धव गुट से संजय राउत, जे डी यू से संजय झा, जे एम एम से हेमंत सोरेन, आम आदमी पार्टी से राघव चड्ढा जैसे नेता भी शामिल हुए। इस बैठक में ही भोपाल में रैली करने पर सहमति बनी। गठबंधन जल्द ही आगामी राज्य विधानसभा चुनाव और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए सीट बंटवारे की बातचीत भी शुरू करेगा।
तो ये तय हुआ है कि भाई पहली जो इंडिया अलायंस की जो रैली होगी first week of October Bhopal में होगी और ये भी तय किया गया कि सीट शेयरिंग को लेकर के जल्द से जल्द जो है जो भी पार्टी मेंबर्स हैं जल्दी अलायंस के सब लोग जो है इस पे बातचीत जो है शुरू कर देंगे।
मजेदार बात यह है कि इंडिया गठबंधन का हिस्सा कांग्रेस और आम आदमी पार्टी भी है, लेकिन मध्य प्रदेश में जहां कांग्रेस मुख्य विपक्षी पार्टी है, वहीं आम आदमी पार्टी ने सभी सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। उसकी पहली लिस्ट भी आ चुकी है। अब जब इंडिया गठबंधन की पहली संयुक्त रैली के लिए भोपाल को चुना गया है, तो सवाल यह भी उठ रहे हैं कि क्या कांग्रेस और आम आदमी पार्टी एक दूसरे के सामने उम्मीदवार को उतारेंगे ही उतारेंगे। मीटिंग में शामिल पार्टियों ने तय किया है कि वो सभी जातिगत जनगणना का समर्थन करेंगी। बता दें कि बिहार में इसका मुद्दा जोर शोर से उठाया जा रहा है। इसमें सबसे बड़ी गैर मौजूदगी तृणमूल कांग्रेस की थी, जिसके लोकसभा सांसद अभिषेक बनर्जी को सरकारी स्कूलों में नियुक्तियों में कथित अनियमितताओं की जांच के सिलसिले में ई डी ने तलब किया था और ममता बनर्जी विदेश के दौरे पर गई हैं, लेकिन उसकी तरफ से कोई नुमाइंदा भी इस बैठक में शामिल नहीं हुआ। इससे पहले इंडिया गठबंधन के सीनियर नेताओं ने मुंबई में मुलाकात की थी। फिलहाल गठबंधन को अपने लोगों का डिजाइन भी फाइनल करना है। बता दें कि करीब अट्ठाईस दलों ने मिलकर India National Developmental Inclusive Alliance बनाया है, जिसे इंडिया नाम दिया गया है। ये लोकसभा चुनाव में बीजेपी के एनडीए गठबंधन को चुनौती देने के लिए बनाया गया है। अगर अभी तक आपने Pradesh Tak को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप Pradesh Tak को सब्सक्राइब कर लें। हमारा वादा है कि हम आपसे जुड़ा हुआ हर चुनावी अपडेट आप तक जरूर पहुंचाएंगे।